जी नमस्कार दोस्तों, ज्ञानालय में आपका स्वागत है और हम लोग तैयारी कर रहे हैं EMRS examination 2023 की। आज की इस वीडियो में हम लोग जो Current Affairs के जो क्वेश्चंस, 10 क्वेश्चंस डेली जो है हम लोग इस वीडियो के माध्यम से प्रैक्टिस करते हैं। ऐसे Current Affairs हैं जो एग्जामिनेशन में जिनके पूछे जाने की संभावना है और ये वीडियो EMRS के सभी पोस्ट के लिए principal, TGT, PGT, hostel warden, lab attendant, JSA, accountant सबके लिए महत्वपूर्ण है। और जो महत्वपूर्ण बात ये भी है कि अगर आप लोग इसका PDF Download करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स से जाके आप लोग इसका PDF भी डाउनलोड कर कर सकते हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं, हाई कोर्ट द्वारा जो है जो स्टे इस पर लगा हुआ था EMRS examination पे, उसे हटा दिया गया है। तो जाहिर सी बात है अब एग्जामिनेशन कभी भी हो सकते हैं। तो हम लोगों को अपनी स्पीड को और तेज़ करना होगा, अपनी तैयारी बढ़ानी होगी। तो चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग दस क्वेश्चन Current Affairs के पढ़ते हैं। पहला जो क्वेश्चन ये है कि हाल ही में एम एस स्वामीनाथन, हम सभी लोग एम एस स्वामीनाथन का नाम जानते हैं। अगर थोड़ी बहुत भी तैयारी हम लोग करते हैं तो एम एस स्वामीनाथन का नाम हम सब जानते हैं। निधन हो गया है, उनका देहांत हो गया है। किस क्षेत्र के प्रसिद्ध व्यक्ति थे एम एस स्वामीनाथन, जिनको father of green revolution in India कहा जाता है, भारत में हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। एम एस स्वामीनाथन एक कृषि वैज्ञानिक थे। कृषि के क्षेत्र में इन्होंने काफ़ी कुछ किया किया था। भारत में ग्रीन रिवॉल्यूशन, हरित क्रांति की शुरुआत भी इनके द्वारा की गई थी। चलिए अपना दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। जीएसटी सहाय, जीएसटी सहाय एक मोबाइल ऐप है, एक एप्लीकेशन बनाया गया है। किस लिए बनाया गया है? इनवॉइस फाइनेंसिंग लोन्स प्लेटफॉर्म करके लॉन्च किया गया है। ये आपको दिख रहा है जीएसटी सहाय करने के लिए एक इनवॉइस बेस्ड फाइनेंसिंग एप्लीकेशन है जिसको डेवलप किया गया है, बनाया गया है सिडबी द्वारा। सिडबी ने इस एप्लीकेशन को लॉन्च किया है। चलिए हम लोग तीसरा क्वेश्चन देखते हैं कि भारत किसके साथ मिलकर एक संयुक्त क्षमता निर्माण पहल, एक ज्वाइंट कैपेसिटी बिल्डिंग पहल की शुरुआत की है। किसके साथ? वर्ल्ड बैंक के साथ नहीं की है, आसियान के साथ नहीं की है, सार्क के साथ नहीं की है, संयुक्त राष्ट्र के साथ, यूएन के साथ, यूनाइटेड नेशन के साथ भारत ने एक संयुक्त क्षमता निर्माण पहल की शुरुआत की है। चलिए चौथा क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय भाषा उत्सव, भारतीय भाषा उत्सव कार्यक्रम किस शहर में आयोजित किया जा रहा है? एक कार्यक्रम चलाया जा रहा है, एक उत्सव मनाया जा रहा है भारतीय भाषाओं के विकास के लिए, उनको प्रोत्साहन देने के लिए। जैसा कि हम सभी जानते हैं भारत में रीजनल लैंग्वेज भरी भरी पड़ी हुई है। गुजराती है, मराठी है, बंगला है, सब कुछ है। रीजनल लैंग्वेज तो ये हमारे एग्जामिनेशन में दिया गया है रीजनल लैंग्वेज। तो भारतीय भाषा उत्सव एक कार्यक्रम मनाया जा रहा है। ये उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में ये कार्यक्रम अभी भी चल रहा है, तो इसे आप लोग नोट कर लीजिएगा। चलिए पांचवा क्वेश्चन देखते हैं कि ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2023 एक इंडेक्स है, उसमें भारत की कौन सी रैंक आई है? ग्लोबल इनोवे-, इनोवेशन इंडेक्स 2023 की रैंकिंग में भारत को मिला है चालीसवां स्थान। काफ़ी इम्प्रूवमेंट भारत कर रहा है धीरे धीरे। जब शुरुआत में 2015 के आसपास भारत जो है 80 के ऊपर था, अब जाके जो है 40 पे पहुंच गया है। तो चलिए छठा क्वेश्चन देखते हैं कि एशियन गेम्स 2023 में महिला वुशु 60 केजी वर्ग में, 60 किलोग्राम वर्ग में किस भारतीय ने रजत पदक जीता है? तो मणिपुर की रहने वाली हैं हमारी जो है रोसी मीना देवी, रोसी मीना, इनको जो है वुशु में 60 किलो वुशु में इनको रजत पदक मिला है। मणिपुर की रहने वाली हैं। मणिपुर में इस समय जो है बहुत सारी उथल पुथल चल रही है, रोज़ डेली हिंसा की घटनाएं भी हो रही हैं। उस क्रम में एक ऐसी हमारी जो मणिपुर की बेटी हैं वुशु, उन्होंने जो एशियन गेम्स जो चाइना में चल रहा है उसमें उनको रजत पदक मिला है। चलिए आज सातवां क्वेश्चन देखते हैं कि आठवें महाद्वीप का क्या नाम है। जैसा कि हम सभी जानते हैं, अभी तक हम लोग पढ़ रहे थे कि पूरे वर्ल्ड में, पूरे विश्व में महाद्वीपों की संख्या सात थी, लेकिन अब एक और महाद्वीप की खोज हो चुकी है तो एक और हो गया। अब टोटल जो है महाद्वीपों की संख्या आठ हो गई है। आठवां महाद्वीप का क्या नाम है? इसका नाम है जी लैंडिया। इसका नाम है जी लैंडिया। न्यूजीलैंड के बगल में है, इसीलिए इसका नाम जी लैंडिया कर दिया लगा। न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया के बाद में जो है एक, आ, एक नए महाद्वीप की खोज हुई है जिसका नाम रखा गया है वैज्ञानिकों वैज्ञानिकों द्वारा जी लैंडिया। चलिए आठवां क्वेश्चन देखते हैं कि टी ट्वेंटी क्रिकेट में सबसे तेज अर्धशतक का रिकॉर्ड किस खिलाड़ी ने बनाया। अभी हाल ही में एक एशियन एशियन गेम्स में ही ये रिकॉर्ड बनाया गया है। युवराज सिंह का पुराना रिकॉर्ड था जिन्होंने 12 गेंद में जो है 12 बॉल में जो है अर्धशतक लगाया था। धोनी तो है ही नहीं इसमें, मैक्सवेल भी नहीं है, दीपेंद्र सिंह एरी हैं, दीपेंद्र सिंह एरी हैं, ये नेपाल के हैं, नेपाल क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हैं दीपेंद्र सिंह। इन्होंने मात्र नौ गेंदों में नौ गेंदों में हाफ सेंचुरी बनाकर जो है युवराज सिंह के रिकॉर्ड को तोड़ दिया है। लगातार इसने ये, ये नौ गेंदों में कैसे बन सकता है भाई, लगातार इसने छः छक्के मारे थे, छत्तीस रन तो इससे हो गए थे, फिर इसने दो रन लिया था, उसके बाद फिर जो है इसने दो छक्के जड़े थे। इस प्रकार इसने नौ गेंदों में ही अपना जो है शतक पूरा कर लिया था। चलिए हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं, नौवां क्वेश्चन देखते हैं। विश्व पर्यटन दिवस हर साल मनाया जाता है, वो किस तारीख में मनाया जाता है? ग्रीन तो वर्ल्ड टूरिज्म डे 2023, तेईस हो या चौबीस हो, एक ही दिन को मनाया जाता है। तो किस दिवस में मनाया जाता है? सत्ताईस सितंबर को। हर बार सत्ताईस सितंबर को विश्व पर्यावरण पर्यटन दिवस मनाया जाता है। पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए, लोगों में जागरूकता लाने के लिए ये दिवस हर साल सत्ताईस सितंबर को मनाया जाता है। आजकल आज की इस वीडियो का अंतिम क्वेश्चन है, दसवां क्वेश्चन की ऑस्कर पुरस्कार 2024 के लिए भारत की ऑफिशियल एंट्री के रूप में किस फिल्म को नामित किया गया? 2024 का जो ऑस्कर पुरस्कार होगा उसके लिए भारत की एक फिल्म गई है, उसको भेजा गया है, हो सकता है कि जीत भी जाए। उस फिल्म का नाम है 2018 एवरी वन is a hero. ये फिल्म है, मलयालम फिल्म है, इसको भारत की तरफ से ऑफिशियली ऑस्कर 2024 के लिए भेजा गया है। तो आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर आपको इस इसका पीडीएफ डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके आप लोग इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हैं।